iPhone 15 को लॉन्च हुए छः महीने हो चुके हैं। अब बारी है iPhone 16 की। आपको पता होगा कि जब iPhone 15 launch होने वाला रहता है ना तो उससे पहले ही iPhone 16 के बारे में लीक्स निकलना शुरू हो जाते हैं। और जितने भी लीक्स iPhone के आते हैं ना iPhone 16 के, वो सारे के सारे लीक्स ना उतने कंफर्म नहीं होते हैं कि इसी डिज़ाइन या फिर इसी फीचर्स में आएंगे। पर अब iPhone 16 को लॉन्च होने के लिए सिर्फ पाँच महीने और बचे हैं और इस बीच में भाई जितने भी लीक्स आते हैं ना वो सारे के सारे 100% कंफर्म होते हैं कि इसी डिज़ाइन और इसी फीचर्स में आएंगे, जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और इस वीडियो में मैं आपको iPhone 16 से रिलेटेड कुछ बातें बताऊंगा जो भाई आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक iPhone यूजर्स हो तो, जैसे कि आप अगर iPhone 11 या फिर iPhone 12 चला रहे हो ना, तो आपको iPhone 16 लेने की उतना आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि भाई उसमें जो कैमरा सेटअप दिया गया ना, मुझे iPhone 11 और iPhone 12 के जैसा लग रहा है, जो लेफ्ट साइड में आपको सेंटर में देखने को मिलेगा। यानी कि गाइस जो दोनों ऊपर नीचे का कैमरा जिससे पहले आता था उसी टाइप का कैमरा आपकी बार iPhone 16 में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मुझे कैमरा सेटअप में भाई काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिला है iPhone के जितने भी सीरीज आने वाले हैं iPhone 16 के इन सभी में। और इसमें आपको ना दो सीरीज और भी ऐड कर दिए गए, एस ई और एस ई प्लस, यानी कि ये दोनों सीरीज के जो कैमरा सेटअप रहेगा भाई आपको, जैसे जो iPhone 7 जो 8 आए थे ना, ऊपर नीचे कैमरा था वो उसी डिज़ाइन में रहेगा। और ये दोनों सीरीज भी iPhone 16 के साथ में ऐड किए गए हैं, यानी कि पांच सीरीज आपकी बार आने वाला है, iPhone 16, 16 Pro, 16 Pro Max और साथ में SE और SE plus, ये सारे आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। पर इस वीडियो में हम iPhone 16 के बारे में बात करेंगे। iPhone 16 के बहुत सारे लीक्स निकल के आ चुके हैं, जैसे कि पहले मैंने आगे वीडियो में बताया, जब iPhone launch होने वाला रहता है ना तो थर्ड पार्टी जो होते हैं, जैसे जो कवर बनाते हैं, ग्लास बनाते हैं, वो सारे के सारे ना जो लीक्स है उन्हें चाहिए रहता है, तभी यानी कि iPhone 16 का जो डिज़ाइन रहता है उसे चाहिए, तभी वो एक कवर बना पाएंगे। तो इन्होंने एक कवर बनाया था, हमने अगले वीडियो में भी दिखाया है, यहाँ पर देख लो इसी टाइप का, यानी कि यहाँ पर इसका जो हार्डवेयर वाला फ़ोन है ना वो भी निकल के आ चुका, कुछ इस डिज़ाइन में रहेगा। तो यानी कि यहाँ पर iPhone 11 और 12 वालों का भाई काफ़ी मज़ा होने वाला है, क्योंकि उन्हें एक iPhone 16 का भी लुक देखने को मिलेगा iPhone 11 में। अगर जैसे कि iPhone 11 में बॉक्सी टाइप का कैमरा सेटअप दिया गया था और iPhone 16 में ना बॉक्सी टाइप का कैमरा हटाकर सिर्फ आपको ग्लास पैनल के साथ में हल्का सा बॉक्सी टाइप का डिज़ाइन दिया रहेगा, पर वो ऊपर उठ के नहीं रहेगा, यानी कि ऊपर नहीं उठा हुआ रहेगा। जिस टाइप का आपको iPhone 11 और 12 में देखने को मिला था उस टाइप का नहीं रहेगा, पर कैमरा का जो डिज़ाइन रहेगा ना ऊपर नीचे देखने को मिलेगा। यानी कि यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि iPhone 11 और 12 आपके पास है तो iPhone 16 अगर आप 100 पीस के लिए ले रहे हो ना तो iPhone 11 12 आपके लिए बढ़िया दिया गया है। पर यही है कि iPhone 11 जो है वो फोर जी है, 12 तो फाइव जी के साथ में ही आ गया था। पर भाई जो क्लियरिटी रहेगा, भाई जो एक्सपीरियंस रहेगा ना iPhone 16 का, वो कुछ अलग ही रहेगा, क्योंकि इसमें काफ़ी नए नए फीचर्स आपको ऐड देखने को मिलेंगे। जैसे कि टाइटेनियम आपको फ्रेम देखने को मिलेगा, साथ में एआई भी ऐड किया जाएगा, और जो कैमरा की क्लियरिटी रहेगा ना वो काफ़ी तगड़ा रहेगा। और मुझे जहाँ तक पता है कि iPhone 15 में आपको बायोनिक ए सेवनटीन देखने को मिला था, पर इसमें आपको बायोनिक ए एटीन देखने को मिलेगा। यानी कि गाइस यहाँ पर चिपसेट भी काफ़ी तगड़ा दिया गया। और आज के समय में सबसे ज़्यादा जरूरत होती है लोगों को चिपसेट और कैमरा की, तो iPhone इन दोनों में ना काफ़ी आगे है। iPhone 16 के जो बात है ना, तो यहाँ पर उसके सारे लीक्स कंफर्म हो चुके हैं और जो डिस्प्ले रहेगा ना वो काफ़ी बड़ा रहेगा। अब की बार जितने भी iPhone सीरीज आने वाले हैं ना, वो सारे के सारे डिस्प्ले बड़े देखने को मिलेंगे। उन सभी में ना डिस्प्ले काफ़ी बड़ा रहेगा। जैसे कि iPhone 16 है, 6.3 इंच का डिस्प्ले मिलेगा, जो काफ़ी बेस्ट है और काफ़ी बड़ा डिस्प्ले देखने को मिला। तो यहाँ पर भाई जो iPhone आते हैं ना, यानी कि तीन साल पर वो ज़्यादातर अपने सीरीज को चेंज करता है, सीरीज के जो डिज़ाइन होते हैं उन सभी को चेंज करता है। यहाँ पर iPhone 12 pro max, 13 pro max और साथ में 15 pro max, इन तीनों का डिज़ाइन बिल्कुल सेम था। पर अब की बार जो 16 pro max आने वाला गाइस ना, उसका कैमरा सेटअप काफ़ी अलग देखने को मिलेगा। यानी कि मुझे ऐसा लग रहा है कि iPhone 16 Pro Max का जो कैमरा सेटअप रहेगा ना, वो बिल्कुल एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा के जैसा रहेगा। तो यहाँ पर अगर इस डिज़ाइन में आएगा ना, तो भाई इसका जो डिमांड है ना बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, क्योंकि कोई भी भाई परचेस नहीं करना चाहेगा, क्योंकि iPhone के जैसा आपको एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा देखने को मिला है जो भाई काफ़ी तगड़ा है। वैसे उसमें जो पीछे कटा हुआ सेप रहता भाई, उसी का तो डिमांड है आजकल इंडिया में। जितने भी लोग परचेस करना चाहते हैं फ़ोन, अगर बजट बीस से तीस हज़ार है ना, वो सारे के सारे लोग ना सिर्फ iPhone के पीछे जा रहे हैं। तो भाई iPhone का वो जो पीछे एप्पल लगा हुआ है कटा हुआ, उसी का डिमांड है। तो आप कौन से यूजर्स हैं, एंड्रॉइड यूजर्स हैं या फिर भाई एप्पल यूजर्स हैं, आप एक बार कमेंट में बताना। तो iPhone 16 से रिलेटेड जो भी जानकारी थी मैंने आप सभी तक पहुंचाया। तो भाई वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि आने वाली वीडियो ना सबसे पहले आप तक पहुँचे।